एक मछुआरे और छोटी मछली। एक मछुआरे ने पूरे दिन मछली पकड़ने के बाद एक छोटी सी मछली पकड़ी। मुझे जाने दो, मास्टर, मछली ने कहा। मैं अभी आपके खाने के लिए बहुत छोटा हूँ। यदि तुम मुझे फिर से नदी में डाल दोगे तो मैं शीघ्र ही बड़ा हो जाऊंगा, तब तुम मुझे पकड़कर मेरा अच्छा भोजन बना सकते हो। नहीं, नहीं, मेरी छोटी मछली, मछुआरे ने कहा। मेरे पास अब तुम हो। मैं तुम्हें इसके बाद नहीं पकड़ सकता। कहानी की शिक्षा है, हाथ में एक छोटी सी चीज अधिक मूल्यवान है भविष्य में बड़ी चीजों की तुलना में। दो केकड़ों की कहानी। एक दिन दो केकड़े रेत पर टहलने के लिए अपने घर से निकले। बच्चे की मां ने कहा, तुम बदतमीजी से चल रहे हो। आपको एक तरफ से दूसरी तरफ मुड़े बिना सीधे आगे चलने का आदी होना चाहिए। प्रार्थना करो, माँ छोटों ने कहा, करो लेकिन खुद उदाहरण पेश करो और मैं आपका अनुसरण करूंगा। कहानी का मनोबल है। उदाहरण सर्वोत्तम उपदेश है। The hart and the hunter. Hart एक बार तालाब से पानी पी रहा था और उस नेक शख्सियत की तारीफ की जो उसने वहां बनाई थी। आह, उन्होंने कहा, आप इन जैसे महान सींग कहाँ देख सकते हैं, ऐसे सींगों के साथ। लेकिन काश मेरे पास इस तरह के महान मुकुट को धारण करने के लिए अधिक योग्य पैर होते। यह अफसोस की बात है कि ये पैर इतने पतले और मामूली हैं। उसी समय एक शिकारी आया और उसके पीछे सीटी बजाते हुए तीर चलाया। दूर हार्ट बाउंडेड और जल्द ही उसकी फुर्तीली टांगों की सहायता से लगभग हंटर की दृष्टि से बाहर था, लेकिन यह नहीं देख रहा था कि वह कहाँ जा रहा था। हार्ट कुछ पेड़ों के नीचे से गुजरा जिनकी शाखाएं कम बढ़ रही थी, जिसमें उसके सींग फंस गए, जिससे शिकारी को पकड़ने का समय मिल गया। हाय हाय, उलझा हुआ हार्ट रोया। हम अक्सर घृणा करते हैं कि हमारे लिए सबसे उपयोगी क्या है। कहानी का शिक्षण है, हम अक्सर घृणा करते हैं हमारे लिए सबसे उपयोगी क्या है? आदमी और जंगल। एक दिन जंगल में एक आदमी हाथ में कुल्हाड़ी लेकर आया और सभी पेड़ों से उसे एक छोटी शाखा देने के लिए विनती की, जिसे वह किसी खास मकसद से चाहता था। पेड़ अच्छे स्वभाव वाले थे और उन्होंने अपनी एक शाखा उसे दी। उस आदमी ने शाखा को कुल्हाड़ी के सिर में डाल दिया और जल्द ही पेड़ के बाद पेड़ काटने का काम करने लगे। तब वृक्षों ने देखा कि वे अपने शत्रु को देने में कितने मूर्ख थे। स्वयं को नष्ट करने का साधन। कहानी की शिक्षा है। सावधान रहें कि आप भविष्य को क्या देते हैं। दुश्मन। सर्प और फाइल। आश्चर्य के क्रम में एक सर्प एक शस्त्रकार की दुकान में घुस आया। जैसे ही वह फर्श पर फिसला, उसने महसूस किया कि उसकी त्वचा वहां पड़ी एक फाइल से चुभ गई है। गुस्से में उस पर पलट गया और उसमें अपने नुकीले दांत डालने की कोशिश की, लेकिन वह भारी लोहे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सका और जल्द ही अपने क्रोध पर काबू पाना था। कहानी का शिक्षण है, बेसुध पर वार करना बेकार है। मोर और हेरा। एक मयूर ने एक बार हेरा के सामने याचिका रखी। अपने अन्य आकर्षण के अलावा एक कोकिला की आवाज की इच्छा रखना, लेकिन हेरा ने उनके अनुरोध को अस्वीकार कर दिया। जब वह कायम रहा और उसने इशारा किया, वह उसका पसंदीदा पक्षी था। उसने कहा, अपने बहुत से संतुष्ट रहो, कोई हर चीज में प्रथम नहीं हो सकता। कहानी का शिक्षण है, कोई हर चीज में प्रथम नहीं हो सकता।
भेड़ के कपड़ों में भेड़िया। चरवाहे और कुत्तों की सतर्कता के कारण एक भेड़िए को भेड़ों तक पहुँचने में बड़ी कठिनाई हुई। लेकिन एक दिन उसे एक भेड़ की खाल मिली, जिसे उतार कर फेंक दिया गया था। तो भेड़िए ने उसे अपनी खाल पर डाल लिया और भेड़ों के बीच टहलता रहा। मेमना जो भेड़ों का था, भेड़िए ने किसकी खाल पहन रखी थी? भेड़ के कपड़ों में भेड़िए का पीछा करना शुरू किया। इसलिए मेमने को थोड़ा दूर ले जाकर उसने जल्द ही उसका भोजन बनाया और भेड़ों को धोखा देने में सफल होने के कुछ समय बाद तक और हार्दिक भोजन का आनंद ले रहे हैं। कहानी की शिक्षा है, रूप भ्रामक हैं।
लोमड़ी और अंगूर। एक गर्म गर्मी के दिन एक लोमड़ी टहल रही थी। एक बगीचे के माध्यम से जब तक वह अंगूर की एक शाखा तक नहीं पहुँच गया। बस एक बेल पर पक रहा था जिसे एक ऊँची शाखा पर प्रशिक्षित किया गया था। बस मेरी प्यास बुझाने के लिए, लोमड़ी ने कहा। कुछ कदम पीछे खींचकर उसने एक दौड़ लगाई और छलांग लगाई, लेकिन बस ब्रंच छूट गया। एक, दो, तीन के साथ फिर से घूमा, वह उछल पड़ा, लेकिन कोई बड़ी सफलता नहीं मिली। ललचाने वाले निवाले के बाद उसने बार-बार कोशिश की, लेकिन अंत में हार माननी पड़ी। जैसे ही फॉक्स हवा में अपनी नाक के साथ चला गया, उन्होंने कहा, मुझे यकीन है कि वे खट्टे हैं। कहानी का शिक्षण है, जो आपको नहीं मिल सकता है, क्या उसका तिरस्कार करना आसान है? कछुआ और पक्षी। एक कछुआ अपने निवास स्थान को बदलना चाहता है, तो इसने एक बाज से उसे अपने नए घर में ले जाने के लिए कहा। उसकी परेशानी के लिए एक समृद्ध इनाम का वादा करना। चील ने सहमति व्यक्त की और कछुए को उसके पंजों के साथ उसके खोल से पकड़ लिया, ऊपर की ओर बढ़ गया। रास्ते में उन्हें एक कौआ मिला, जिसने बाज से कहा, कछुआ अच्छा खाता है। खोल बहुत कठिन है, ईगल ने जवाब में कहा। वे चट्टानें खोल को तोड़ देंगी, कौए ने उत्तर दिया। चील ने संकेत लेते हुए कछुआ को एक नुकीली चट्टान पर गिरा दिया और दो पक्षियों ने कछुए का।
ईगल और तीर। एक बाज हवा में उड़ रहा था कि तभी अचानक उसे फुसफुसाहट सुनाई दी। एक तीर से और खुद को घायल महसूस किया। धीरे धीरे वह फड़फड़ाता हुआ नीचे पृथ्वी पर आ गिरा और उसका जीवन रक्त उसमें बहने लगा। जिस तीर से उसे छेदा गया था, उसे नीचे देखते हुए यह पाया गया कि तीर के शाफ्ट को उसके ही पंखों में से एक के साथ पंख लगाया गया था। काश यह रोया के रूप में यह मर गया। हम अक्सर अपने दुश्मनों को अपने विनाश का साधन देते हैं। कहानी का शिक्षण है। हम अक्सर अपने दुश्मनों को अपने विनाश का साधन देते हैं।
ट्रम्पेटर लिया गया कैदी। लड़ाई के दौरान एक ढिंडोरा पीटने वाला दुश्मन के बहुत करीब पहुंच गया और उनके द्वारा कब्जा कर लिया गया था। वे उसे मौत के घाट उतारने ही वाले थे कि उसने उनसे रहम की याचना सुनने की याचना की। मैं नहीं लड़ता, उसने कहा, और वास्तव में कोई हथियार नहीं रखता। मैं केवल यह तुरही बजाता हूँ और निश्चय ही वह तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। फिर तुम मुझे क्यों मारोगे? आप अपने आप से नहीं लड़ सकते, दूसरों ने कहा। लेकिन आप अपने आदमियों को लड़ाई के लिए प्रोत्साहित और मार्गदर्शन करते हैं। कहानी का शिक्षण है। आपके शब्द कर्म हो सकते हैं।